हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Honest Userreviews की नई वीडियो में। दोस्तों अगर मैं आप लोगों से कहूं सामने खड़ी मर्सिडीज जैसी ब्लैक कलर की सेडान आपको मात्र ग्यारह लाख रुपए में मिलने वाली है, तो आप लोगों का रिएक्शन होगा
नहीं, झूठ बोल रहा है।
दोस्तों, लेकिन मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं। Hyundai की साइड से Verna के फेसलिफ्ट को हाल ही में लॉन्च कर दिया गया है, जिसमें काफी सारे कॉस्मेटिक चेंजेस के साथ साथ इस बार आपको पंद्रह सौ सीसी टर्बो इंजन भी देखने को मिल जाएगा। भाई सेडान कार में पंद्रह सौ सीसी टर्बो इंजन, वाह क्या गजब ही हो जाएगा। और इसी के साथ साथ इसमें आपको लॉन्गेस्ट व्हील बेस भी मिलने वाला है छब्बीस सौ सत्तर एम एम का। Honda City से कंपेयर करूं तो Honda City का छब्बीस सौ एम एम का है, वहीं Virtus और Slavia में छब्बीस सौ तिरपन एम एम का आपको देखने को मिल जाता है। तो इसी के साथ साथ ये डायरेक्ट इंडिया में कंपीट करने वाली है Honda City, Virtus और Slavia के साथ। अगर मैं वेरिएंट्स की बात करूं तो ई एक्स, एस और एस एक्स तीन वेरिएंट्स में आपको देखने को मिल जाएगी। ये आप इसका बेस से ऊपर वाला वेरिएंट एस मॉडल देख रहे हैं, इसमें भी आपको काफी सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरीके से इसमें आपको फीचर्स मिलते हैं और सेफ्टी के लिए क्या क्या प्रबंध इस बार देखने को मिलते हैं। वीडियो के लिए मैं धन्यवाद देना चाहूंगा पॉपुलर Hyundai Thiruvananthapuram Kerala का, जिनकी वजह से आज का review वीडियो पॉसिबल हो पाया। तो दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं इसकी स्मार्ट की से। तो दो आपको स्मार्ट की देखने को मिल जाएंगी, पुश बटन तो देखने को नहीं मिलेगा, लॉक अनलॉक और होल्ड के बटन के साथ इसमें आपको की देखने को मिल जाएगी, जो Hyundai की नॉर्मल गाड़ियों में भी आपको देखने को मिलती है। तो दोस्तों मैं इसके हेडलैम्प का थ्रो दिखाने के लिए इसके की को अंदर ही लगा देता हूं। और भाई इस बार जो इसका लुक होने वाला है ना, ट्यूसो जैसी इसमें जो ब्लैक कलर की high glossy parametric black grills देखने को मिल जाती है, और ये भाई एकदम तगड़ा लुक देती है। नीचे आपको स्किड प्लेट और डिफ्यूजर्स देखने को मिल जाते हैं। यह प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स का सौ पूरा सेटअप जो कि हेलोजन में आने वाला है। टॉप वेरिएंट में आपको एल ई डी सेटअप मिलेगा, नीचे आपको टर्न इंडिकेटर हेलोजन में ही देखने को मिल जाते हैं।
और यहाँ पर दिए गए हैं इसके स्पॉइलर जो कि इसके फ्रंट लुक को बढ़ाते हैं।
फॉग लैंप आपको देखने को नहीं मिलेगा, ना ही उसकी कोई हाउसिंग है। यहाँ पे पोजिशनिंग लैंप देखने को मिल जाता है और एल ई डी डी आर एल्स भी हैं। दोनों ही एल ई डी डी आर एल्स को कनेक्टेड यहाँ पे पोजिशनिंग लैंप आपको जलता हुआ दिन में देखने को मिल जाएगा, और ये रात को तो भाई तगड़ा लगता है। कट्स एंड क्रीजेस का डिजाइन आपको बोनट पे भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे दो वाइपर्स दिए गए हैं और रेन सेंसिंग वाइपर तो नहीं है। और अगर आप टॉप वेरिएंट में जाते हैं तो एडास फीचर के साथ ही गाड़ी आपको देखने को मिल जाएगी। शार्क फिन एंटीना दिया गया है और body colour O R V M देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे देखिए फाइबर फिनिश के साथ आपको ग्लास के नीचे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे क्वार्टर ग्लास में भी फाइबर फिनिश का डिजाइन आपको पैरामेट्रिक ज्वेल पैटर्न में देखने को मिल जाएगा। और डोर ओपनिंग हैंडल भी आपको बॉडी कलर देखने को मिल जाएंगे। कुछ इस तरीके से इसकी पूरी प्रोफाइल है। और लेंथ है इसकी चार पॉइंट पाँच मीटर जो कि Honda City के बराबर ही है। एक पॉइंट सात मीटर विड्थ है, एक पॉइंट चार मीटर हाइट है, व्हील बेस छब्बीस सौ सत्तर एम एम है, ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ सत्तर एम एम है, कर्व वेट ग्यारह सौ नब्बे के जी और टर्न रेडियस पाँच पॉइंट दो मीटर है। यह इसके पंद्रह इंचेस के एलॉय व्हील्स। अगर आप टॉप वेरिएंट्स टर्बो वाले में जाते हो तो सोलह इंचेस के dual tone diamond cut alloy wheels का भी आपके पास ऑप्शन है। इसके अलावा बेस वेरिएंट में आपके पास स्टील व्हील का ऑप्शन है। और अगर इसके सस्पेंशन की बात करूं तो आगे आपको मिल जाते हैं MacPherson strut suspension coil spring के साथ, पीछे आपको कपल टॉर्शन बीम एक्सल देखने को मिलते हैं। और ये जो इसके कट्स एंड क्रीजेस हैं भाई, ये Hyundai Tucson से इंस्पायर्ड देखने को मिलेंगे। ये देखो Hyundai Tucson खड़ी है, इसी में जो जेड शेप्ड लाइनिंग्स हैं, कट्स एंड क्रीजेस हैं, उसी से इंस्पायर्ड आपको देखने को मिल जाएंगे। ये इसके बॉडी कलर O R V M, जिसका जो डिजाइन है भाई ये देखो पूरा कट्स के साथ दिया हुआ है जेट शेप में, और एल ई डी टर्न इंडिकेटर इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे। नीचे कोई पडल लैंप या कैमरा देखने को नहीं मिलता है। बॉडी कलर इसके डोर ओपनिंग हैंडल्स हैं। और इसके अलावा अगर मैं गाड़ी में मिलने वाली सेफ्टी की बात करूं तो इसमें आपको सिक्स एयरबैग्स मिल जाते हैं, A B S with E B D आता है, anti theft alarm, vehicle stability control, tyre pressure monitor, engine immobiliser, automatic headlamps, electronic stability control, emergency stop signal, E S S, speed sensing auto door lock, impact sensing auto door unlock, hill hold assist और आगे की सीट बेल्ट आपको प्री टेंशनर और लोड लिमिटर्स के साथ देखने को मिल जाती है। इसकी के अलावा आपके पास I S O fix child seat mounting के भी ऑप्शन है। और भाई ये जो इसकी parametric L E D D R L sorry जो इसकी एल ई डी टेल लैंप्स हैं वो इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे कनेक्टेड एल ई डी बार के साथ। ये देखो भाई, इसमें आपको थोड़ा सा डायमंड सा डिजाइन देखने को मिल जाएगा जिसको parametric L E D tail lamps का नाम दिया गया है। यहाँ पे आपको कुछ वेन्यू जैसे दिखने वाले रिवर्स लाइट और टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे नीचे यहाँ पे भी आपको ज्वेल पैटर्न में कार्बन फिनिश के साथ डिजाइन दिया गया है। चार आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर देखने को मिल जाएंगे। ये इसकी ग्राउंड प्रोफाइल है और नीचे रिफ्लेक्टर्स वगैरह दिए गए हैं। और यहाँ पे देखिए ब्रेक लाइट अगर आप दबाते हैं तो ये चार इंडिकेशन चलते हैं। ये verna का लोगो है, hyundai का लोगो है, पॉपुलर hyundai की बैजिंग यहाँ पे दी गई है, शार्क फिन एंटीना और डिफॉगर आपको देखने को मिल जाएगा। सेकंड बेस वेरिएंट की मैं बात कर रहा हूं, दो यहाँ पे आपको लाइटिंग भी देखने को मिल जाती है। अब बात कर लेते हैं इसमें मिलने वाले बूट स्पेस की। तो सेगमेंट में सबसे बड़ा बूट स्पेस पाँच सौ अट्ठाईस लीटर का इसमें आपको देखने को मिल जाता है। और अगर बात करूं तो आपके पास यहाँ पे पार्किंग ट्रायंगल्स वगैरह कुछ दिए हैं। यहाँ पे थोड़ा सा जो है ओपनिंग दिया गया है और यहाँ पे आपके पास पंद्रह इंचेस के स्टील व्हील का स्पेयर व्हील भी दिया गया है। कुछ टूल किट्स वगैरह देखने को मिल जाती हैं और सेफ्टी किट देखने को मिल जाती है, मेडिकल किट वगैरह। यहाँ पे देखिए थोड़ी सी वायरिंग वगैरह ना विजिबल हो रही है, ये विजिबल नहीं होनी चाहिए थी। यहाँ पे थोड़ा सा कंसीलमेंट होता तो काफी बेहतर होता। वैसे तो hyundai अपने फिट्स एंड फिनिश के लिए काफी जानी जाती है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट मुझे देखने को मिला। अगर मैं इंटीरियर की बात करूं तो ब्लैक और बेज कलर के कॉम्बिनेशन के साथ पूरा इंटीरियर आपको देखने को मिल जाएगा। टॉप वेरिएंट में टर्बो में आपके पास ऑल ब्लैक इंटीरियर का ऑप्शन है। यहाँ पे डोर ओपनिंग हैंडल और स्पेस बोतल होल्डर और यहाँ पे स्पीकर्स दिए गए हैं। और अगर मैं इसके अपॉस्ट्री की बात करूं तो फैब्रिक अपॉस्ट्री इस वेरिएंट में आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आप टॉप वेरिएंट में जाते हैं तो आपके पास लेदरी अपॉस्ट्री का ऑप्शन है। दोनों ही रियर पैसेंजर्स के लिए आराम के लिए एडजस्टेबल हेडरेस्ट और साथ में आर्मरेस्ट और कप होल्डर्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर मैं बात करूं तो रियर एसी वेंट्स भी दिए गए हैं, दो आपको फास्ट चार्जिंग सॉकेट भी यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। ड्राइवर साइड कोई भी सीट पॉकेट नहीं है, लेकिन पैसेंजर वाली सीट के पीछे पॉकेट देखने को मिल जाती है। कुछ इस तरीके से बेहतरीन इसका डैशबोर्ड होने वाला है। और यहाँ पे देखिए आपको हेलोजन में ही केबिन लाइट्स देखने को मिल जाती है। टॉप वेरिएंट में ये एल ई डी में होने वाली है, तो थोड़ा बेस से ऊपर वाला वेरिएंट है। काफी सारे फीचर्स इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं। और कुछ इस तरीके से ड्राइवर साइड डोर होने वाला है ब्लैक और बेज कलर के कॉम्बिनेशन के साथ। यहाँ पे पावर विंडो के बटन देखने को मिल जाते हैं, चारों पावर विंडो दी गई है। और आगे आपको ओ आर वी एम के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं, लॉक अनलॉक का बटन है, door opening handle silver colour की फिनिश में है, दो यहाँ पे बोतल होल्डर के लिए स्पेस है, स्पीकर्स दिए गए हैं और यहाँ पे इसका फ्लेट है, यहाँ पे टायर प्रेशर इंफॉर्मेशन है।
और मैनुअली आप इसकी हाइट एडजस्ट कर सकते हो, रिक्लाइन कर सकते हो ड्राइवर साइड सीट को। अगर आप टॉप वेरिएंट में जाते हो तो आपके पास इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल सीट का ऑप्शन है। यहाँ से फ्यूल लिड और बूट लिड ओपन करने का बटन है, ये इसके पैडल्स हैं। टॉप वेरिएंट में मेटल पैडल आते हैं। यहाँ पे ऑटोमेटिक हेडलाइट की इंटेंसिटी को कंट्रोल करने के लिए बटन है, auto start stop on off करने का बटन है। और यहाँ पे hyundai की बैजिंग के साथ इसका स्टीयरिंग व्हील है। अगर मैं इसके सीट की कुशनिंग की बात करूं तो मैं इसके लेदरी अपहोल्स्ट्री वाले कुशनिंग में ही बैठा था और ये फैब्रिक वाली में बैठा हूं, तो ज्यादा कुछ अंतर आपको नहीं देखने को मिलेगा। जो सीटों की कुशनिंग है वो काफी बेहतरीन आपको देखने को मिल जाएगी। डैशबोर्ड पे भी आपको काफी बेहतरीन डिजाइन देखने को मिल जाएगा। ये जो सिल्वर कलर की लाइन है ये पूरे डैशबोर्ड तक आपको देखने को मिल जाएगी। और इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की अगर मैं बात करूं तो कुछ इस तरीके से पूरा ही डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको देखने को मिल जाएगा। यह है इसका T F T multi information display के साथ डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो दिखाएगा digital speed, R P M, outside temperature, coolant temperature, average, fuel level, compass, auto start stop, gear shift indicator, eco, sport, normal, तीन ड्राइव मोड्स आपको टॉप वेरिएंट्स में देखने को मिल जाएंगे। कुछ इस तरीके से ड्राइविंग इंफॉर्मेशन इसमें आपको देखने को मिल जाएगी। यूजर सेटिंग है, लाइट्स, डोर, काफी सारी सेटिंग्स यहीं से आप कंट्रोल कर सकते हो। और टायर प्रेशर इंफॉर्मेशन, भाई ये इसका काफी अच्छा सेफ्टी फीचर है। बेस वेरिएंट से जस्ट ऊपर वाला वेरिएंट है, इसमें आपको देखने को मिल जाएगा ऑटो स्टार्ट स्टॉप वगैरह के आ, कुछ काफ़ी सारे फंक्शन यहीं से आपको देखने को मिल जाएंगे। इसी के अलावा काफ़ी सारी वार्निंग लाइट्स भी इसमें दी गई हैं। कुछ इस तरीके से राउंड शेप में आपको मिल जाता है स्टीयरिंग व्हील, बीच में hyundai का लोगो है। यहाँ से इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की सेटिंग्स के बटन है और क्रूज कंट्रोल आपको देखने को मिल जाएगा बेस से ऊपर वाले वेरिएंट में। यहाँ से mode, voice command control, call pickup control और वॉल्यूम अप डाउन के बटन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से हेडलैम्प्स के कंट्रोल हैं और लेफ्ट साइड में आपको वाइपर के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों अगर मैं बात करूं यहाँ पे स्टीयरिंग व्हील के उस साइड में आपको ट्रैक्शन कंट्रोल वगैरह के बटन देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे अगर मैं इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करूं तो यार ये पन्नी तो मैंने उखाड़ ली है, लेकिन मैं इतना बड़ा यूट्यूबर भी नहीं हूं कि भाई ये पन्नी उखाड़ के फेंक दूं तो ये कंपनी वाले कुछ ना कहें, तो मैं इसको फिर से लगा दूंगा। आ, तो ये इसका एट इंचेस का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट डिस्प्ले है। अगर आप टॉप वेरिएंट में जाते हो तो वहां आपके पास ten point two five inches का H D touch screen infotainment display आता है और ये आपको सपोर्ट करता है क्लाइमेट कंट्रोल वगैरह, मैप नेविगेशन वगैरह ये सब दिखाता है। इसके अलावा रेडियो, मीडिया, ब्लूटूथ वगैरह भी देखने को इसमें मिल जाएगा और डिवाइस कनेक्शन वगैरह, display setting, button setting, wifi वगैरह इसमें आपको देखने को मिल जाता है। इसके अलावा फोन प्रोजेक्शन वगैरह के बटन है और यह है इसमें इसका ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल ए सी के बटन। इसके अलावा rear wiper, defogger, sorry wiper नहीं डिफॉगर के बटन है। ऑटोमेटिक ए सी के इसमें आपको तीन मोड्स देखने को मिल जाते हैं। नॉर्मली क्या होता है, ऑटो में डालोगे तो अपने आप ही ए सी सेट कर लेता है, लेकिन यहाँ पे तीन मोड दिए गए हैं। ये एक भाई जादुई स्विच है जिसको आप दबाते हो तो पैनल या तो वॉल्यूम कंट्रोल्स में सेट हो जाता है या फिर ए सी के कंट्रोल्स में स्विच हो जाता है। यहाँ पे आपको दो चार्जिंग सॉकेट, एक डी सी सॉकेट देखने को मिल जाता है। टॉप वेरिएंट में यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग आती है, यहाँ पे स्पोर्ट्स मोड वगैरह के बटन आते हैं। ये इसका six speed manual gear box. Automatic में जाते हो तो सेवन स्पीड डी सी टी और सेवन स्पीड आई बी टी का ऑप्शन है। कूल्ड ग्लव बॉक्स आपको बेस से ऊपर वाले वेरिएंट में देखने को मिल जाता है। भाई और यहाँ पे केबिन लाइट्स हेलोजन में ही दी गई हैं। I R V M आपको ऑटोमेटिक देखने को नहीं मिलता है। पैसेंजर साइड आपको वैनिटी मिरर देखने को मिल जाता है, लेकिन कोई लाइट नहीं है। ड्राइवर साइड आपको वैनिटी मिरर बिना लाइट के देखने को मिलता है। अगर मैं बात करूं सनरूफ इसके टॉप वेरिएंट्स में देखने को मिल जाता है, एस एक्स वगैरह में आता है। ये आप इसका बेस से ऊपर वाला वेरिएंट एस देख रहे हैं। फिर से अगर इसके वेरिएंट्स की मैं डिस्कस कर दूं तो ई एक्स, एस और एस एक्स तीन वेरिएंट्स में गाड़ी आती है। इसके अलावा S X optional, S X turbo फर्बो बहुत सारे ऑप्शन इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर इसके इंजन स्पेसिफिकेशंस की बात करूं तो यह इसका पंद्रह सौ C C four cylinder M P I petrol engine जो कि जनरेट करता है एक सौ तेरह बी एच पी की पावर और एक सौ तिरालीस एन एम का टॉर्क। कंपनी की साइड से अट्ठारह किलोमीटर पर लीटर का माइलेज मैनुअल में क्लेम किया जाता है और उन्नीस किलोमीटर पर लीटर का माइलेज ऑटोमेटिक में क्लेम किया जाता है। इसके अलावा पंद्रह सौ C C four cylinder Hyundai smart stream turbo engine का भी आपके पास ऑप्शन है, उसमें एक सौ सत्तावन बी एच पी की पावर और दो सौ तिरेपन एन एम का टॉर्क है। बीस किलोमीटर पर लीटर का माइलेज कंपनी की साइड से क्लेम किया जाता है भाई टर्बो इंजन में। तो भाई कुछ इस तरीके से थी hyundai Verna। Video कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।